स्टुडेंट्स आज जो है मैं आपको इंटरमिडेट का एड्मिशन ऑफ पार्टनर चैप्टर का कोश्चन करा रहा हूं ठीक है जो कोश्चन है इसका उसको मैं पीडिएफ के जरीए आपको वाट्साप पे भेज दूँगा ठीक है और वो कोश्चन है कोश्चन नमबर टू ठीक है जो आपको पीडिएफ भेज़ुगा उसमें लिखा है प्रसंद संख्या दो ठीक है कोश्चन मैं पढ़ रहा हूं और पढ़के आपको पुरा सलोशन बता रहा हूं आप उसको ध्यान समझेगा 30 जून 2015 को A, B तथा C का चिट्था इस प्रकार था ठीक है तीन पार्टनर हैं पुराने आपके पास A, B और C और अगर हम बैलेंस शीट के नीचे देखेंगे उसको जो कोश्चन में अपने तो उसमें लिखा हुआ है कि 30 जून 2015 को उन्होंने दा को निम्न सर्थों पे साज़दार बनाने का निर्णे किया मतलब जो आपके पास नया पार्टनर आ रहा है वो दा यानि D आ रहा है यानि एड्मिशन हो रहा है किसका D का अब हम धीरे धीरे बैलेंस शीट को देखते रहेंगे और पूरा कोश्चन हम करते रहेंगे ये दिहान रहे कि एक एड्जस्मेंट दो जगा पर लिखी जाती है यानि दो स्थानों पर लिखी जाती है सबसे पहला आप अपनी बैलेंस शीट में देखिए कोश्चन की बैलेंस शीट में सबसे पहले लिखा है आपका दे विपत्र यानि Bills Pay Bill Bills Pay Bill आपके पास 3300 रुपए है और नीचे एडजस्मेंट में कुछ नहीं लिखा हुआ उसके बारे में तुम सीधा उठा के उसको Bills Pay Bill को लाइबिटी साइड में 3300 रुपए लिख देंगे उसके बाद आपका पास लेंदार है 6000 रुपए का लेंदार पर कोई एडजस्मेंट नहीं है कोश्चन में उसको भी हम क्रिडिटर के नाम से 6000 लाइबिटी में लिखतेंगे उसके बाद capital के balance दे रखे हैं यह आपकी कोश्चन में जो balance sheet होती है वो old balance sheet होती है new balance sheet हम तैयार करते हैं old balance sheet में partners capital account में A, B, C के capital account के balance दे रखे हैं जिसे हम partners capital में लिख देंगे buy balance BD करके 16800, 12600 और 6000 जिस A की column में, B की column में और C की column में लिख देंगे D के आगे हम dash लगा देंगे उसके बाद हम इस side में आ जाएंगे अपनी old balance sheet के संपत्ती पक्ष में सबसे पहले लिखा है रोकर 600 रोपे जिसको हम cash account में लिख देंगे to balance BD 600 उसके बाद हमारे पास balance sheet में लिखा हुआ है देंदार यानि adapter 10800 ठीके adapter हम पढ़ते हैं जब old balance sheet में तो 10800 दी हुए हैं नीचे अगर हम adjustment में देखते हैं उसको तो adjustment number है उसके fourth जिसमें लिखा हुआ है संदिक द्रणों के लिए 5% संचिती बनाया जाए तो ये संदिक द्रण के लिए जो संचिती होती है वो सीधे-सीधे adapter पर calculate होती है adapter को सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे asset side में 10800 और ये 5% इस पर हम calculate कर लेंगे 10800 का 5% और आएगा 540 रुपे जिसे हम BDR के नाम से यानि bet debts reserve के नाम से adapter में से minus कर देंगे माइनस करके जो amount आएगी हम बाहर लिख देंगे अब ये हमारे पास assets कम हो गई जब assets कम होती है तो उसको हम revolution account के debit side में लिखते हैं revolution account के debit side में लिख दिया 2 BDR 540 जितनी कम होगी उतना ही हम लिखेंगे उसके बाद है आपके पास अपनी old balance sheet में देखिए रहतिया 11400 यानि stock है 11400 stock को हम लिखेंगे asset side में stock 11400 और उसपे adjustment है third adjustment रहतिया तथा furniture का मुलिक 10% कम हो गया यानि stock को हम 10% से decrease कर देंगे stock का हम 10% निकालेंगे और decrease करके बाहल ले जाएंगे ये भी assets कम हो गई इसको ठाके revolution account के हम debit side में लिख देंगे 2 stock 1140 उतना ही लिखेंगे जितना कम किया गया है उसके बाद आपके question में furniture है 2400 रुपए का furniture को हम यहाँ लिख देंगे furniture 2400 रुपए उसपे भी हम 10% कम करके बाहर ले जाएंगे जितना furniture कम होगा उसको हम furniture के नाम से revelation account के debit side में लिख देंगे उसके बाद अगला हमारे पास assets आता है भवन जो की 19,500 रुपए है building को हम यहाँ लिखेंगे building 19,500 और अपने question में देखिए नीचे adjustment सबसे last दे रखी है कि भवन का मूले बढ़ा कर 27,000 कर दिया गया it means यह है पहले 19,500 का भवन था अब उसे बढ़ा कर 27,000 कर दिया गया तो 7,500 रुपए आपके बढ़े यहाँ पर assets बढ़ गई तो हम increase करके इसको बाह ले assets बढ़ जाने के बाद वो revolution account के by side में यानि credit side में आती है by bidding 7,500 रुपए उसके बाद हमने अपनी old balance sheet के सारे item कर लिए assets के सारे item कर लिए उसके बाद हम जहाँ नीचे adjustment है question में वहाँ पर आ जाते हैं उसमें लिखा हुआ है A, B, C लाभानी समान अनुपात में बाटते हैं समान अनुपात का मतलब हुआ आपके partner है 3 A, B, C और D नया partner आया है तो जो A, B, C हैं इनके समान अनुपात है समान का मतलब है 1 ratio 1, ratio 1 It means सबका ratio बनेगा 1 by 3, 1 by 3 और 1 by 3 दूसरी बात अब हम पहली adjustment पे आते हैं जहां लिखा हुआ है कि दा ख्याती के लिए 9,000 रुपे तिथा पूंजी के लिए 15,000 रुपे लाएगा ख्याती के लिए दा 9,000 रुपे ला रहा है गुडविल यहाँ पर cash में है तो हम क्या करेंगे गुडविल को partners capital account में distribute करके लिख देंगे यह दिहान है old partner, old ratio में distribute करके यहाँ पर लिखेंगे old partner है A, B और C और old ratio है 1 by 3, 1 by 3, 1 by 3 तो इस ratio में हम जो यह 9,000 ही गुडविल दे रही है उसको distribute कर देंगे जो 33,000 रुपे A, B, C में लिख दी जाएंगे उसके बाद इसी गुडविल को उठा के चोकि यह cash में थी हम cash account में लिख देंगे to goodwill 9,000 रुपे 15,000 रुपे की जो पूझी लाया था तो हम by cash के नाम से D में 15,000 रुपे लिख देंगे क्योंकि capital लाया है कौन? D तो हम D के column में 15,000 रुपे लिख देंगे by cash करके और इसको उठा के cash account में हम लिख देंगे to D's capital 15,000 रुपे second adjustment हमारे पास है ख्याती की आधी रासी पुराने साज़दार द्वारा निकाल ली जाएगी आधी रासी ख्याती हमारे पास question में 9,000 रुपे है और उसका आधा हुआ 4500 रुपे यानि 4,500 रुपे उसको पुराने साज़दार निकाल देंगे ख्याती हमेशा partners capital account में debit side में निकाली जाती है cash के नाम से 9,000 की goodwill थी जिसका half यानि 4500 withdraw कर रहे है यानि निकाल रहे है old partner यानि ये 4500 old partner के ratio में distribute हो जाएगी 1 by 3 1 by 3 1 by 3 तो ये distribute होने के बाद 1500 1500 1500 ABC में लिख दे जाएगी और चुकि cash में withdraw की जाती है goodwill इसी दे इसको उठा के हम cash account में रिदेंगे by A, B और C 15500 उसके बाद adjustment दभी हम question करते हैं तो question पूरा करने के बाद एक बाद सारी adjustment दुबारा चेक कर लेते हैं कि कोई adjustment हमारी रहे तो नहीं गई है हमने देखा तो हमारी कोई adjustment नहीं रही है तो इसलिए हम question को starting से complete करना शुरू करते हैं सबसे पहले हमारा portion revolution account complete होगा revolution account का total debit side का भी ज़्यादा आ सकता है और credit का भी ज़्यादा आ सकता है तो इस समय हमारे पाद जबने total आ के देखा तो इधर का total हमारे पास यानि credit side का total ज़्यादा था credit side का total debit side का total में लेके आए और ये पूरा plus करके इसमें से minus कर दिया minus करने के बाद हमारे पास 5580 balance बचा ये balance जो old partner है वो distribute कर लेंगे मतलब 5580 को old partner old ratio में distribute करने के बाद यहां लिख लेंगे 1860, 1860 उसके बाद इस profit को जो distribute हुआ है उसको सीधे सीधे उठाके हम partners capital account के buy side में buy revolution account के नाम से show कर देते हैं ABC में ये amount लिख दी जाएगी उसके बाद हम partners capital account को पूरा करते हैं और एक एक करके column का total लगाएंगे सबसे पहले हमने A का total लगाया 21660 debit side में लेके आए इस total को और केवल उस समय एक amount पड़ी थी पंदरा सो रुपे इसमें से minus कर लिया minus करने के बाद हमारे पास 20160 balance बचा ठीक इसी तरीके से B, C और D का लगाएंगे total लेके आएंगे इधर ये minus कर लेंगे जो minus करके आया ये बचा ये हमारे पास new firm की capital होती है क्योंकि old firm की capital तो यहां transfer कर दी गई new firm की capital हमारी ये आई इन चारों को लेकर हमें अपनी new balance sheet में capital account के नाम से चारों की capital लिख देंगे A, B, C, D के नाम से और उसका total लाकर हम बाहर ले जाएंगे उसके बाद हम cash account को फूरा करेंगे इसका debit side का total जादा है 24,600 credit में लेकर आएंगे और credit side का total जो तुम्हारे पास ये 15,000 रोपे 15,000 रोपे 3,000 जगा लिखेंगे 45,000 रोपे 24,600 में से minus कर देंगे minus करके आएगा 20,100 रोपे ये new firm की cash है अब इसको उठा के हम अपनी new balance sheet में डाल देंगे cash account 20,100 उसके बाद हमें कुशनी करना है दोनों side का total लगा लेना है दोनों side का total equal आना चाहिए अगर total में फर्क है तो balance sheet गलत है हो सकता है revolution में गलती हो जाए partners capital count है cash account में दोनों side का total लगा देंगे equal आ गया motion हमारा ठीक हो गया ये ध्यान नहीं कि अगर revolution का profit ये loss जो भी आता है अगर गलत निकलता है क्योंकि वो partners capital account में transfer होता है इसलिए ये भी गलत हो जाएगा और फिर cash account पे भी effect पढ़ सकता है और balance sheet का answer नहीं है कोई problem होगी तो आप पूछ सकते हैं इसको thank you